हरियाणा के विधानसभा चुनाव में इस बार एक बड़ा इतिहास रचा गया है। पहली बार किसी पार्टी की तरफ से तीसरी बार सरकार बनाई गई है। हमारे साथ बात करने के लिए अभी हाल ही में जीते विधायक Barwala से मौजूद हैं। सर, इतिहास बना है, आज तक हरियाणा के इतिहास में विधानसभा चुनाव में ऐसा नहीं हुआ कि किसी पार्टी ने तीसरी बार रिपीट किया।
बिल्कुल, मैं धन्यवाद करूंगा हरियाणा प्रदेश के सभी मतदाताओं का, जिन्होंने एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी पे विश्वास जता करके और तीसरी बार एक रिकॉर्ड कायम करने का काम किया है कि नायब सैनी जी के नेतृत्व में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने का काम किया है। इसके लिए धन्यवाद करूंगा। और जिस तरीके से देश के अंदर एनडीए की सरकार आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में बना के रिकॉर्ड कायम करने का काम किया था, इसी तरीके से हरियाणा में भी रिकॉर्ड बनाने का काम किया है।
सर, आप क्या कारण मानते हैं कांग्रेस लगातार जो है अपनी मंथन बैठकें चल रही है, आखिरी तक भी आज भी वो कह रहे हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, ऐसे चुनाव के नतीजे आने नहीं थे क्योंकि 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी थी। आप क्या मानते हैं कि एक बड़ी जीत, तीसरी बार मैंडेट मिलना, क्या कारण रहे, कौन-कौन सी वो नीतियां थी जिसकी वजह से जनता ने एक बार फिर से विश्वास जताया?
प्रजातंत्र है, प्रजातंत्र के अंदर लोगों का विश्वास ही सबसे बड़ी ताकत होती है। भारतीय जनता पार्टी ने पिछले दस सालों में ट्रांसपेरेंसी के साथ राज चला करके, बिना कोई क्षेत्रवाद के, बिना कोई भेदभाव के राज चलाया, करप्शन पे अंकुश लगाने का काम किया और सबसे बड़ी बात ये कि युवाओं के अंदर एक विश्वास पैदा करने का काम किया कि आप अगर अच्छी शिक्षा ग्रहण करते हो तो शिक्षा के दम पे सरकारी सेवाओं में अपना स्थान बना सकते हो। और पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जो मूल मंत्र है अंत्योदय, इस तरीके की योजनाएं बनाई कि अंतिम व्यक्ति तक सरकारी सेवाओं का लाभ पहुंच रहा है। ये तमाम मुद्दे थे जिससे भारतीय जनता पार्टी पे लोगों का विश्वास जो है बढ़ता गया और आज पूर्ण बहुमत की सरकार प्रदेश की जनता ने बनाने का काम किया है। जहाँ तक कांग्रेस की बात आपने कही, कांग्रेस पार्टी जनता का विश्वास खो चुकी है। लोकसभा के अंदर उन्होंने एक भ्रमजाल फैलाने का काम किया था, संविधान की पत्रिका हाथ में लेकर के कि अगर भारतीय जनता पार्टी की 400 सीटें आई तो ये संविधान बदलने का काम करेंगी। उन लोगों ने इस तरीके की बात की जिन्होंने अपने समय में संविधान की धज्जियां उड़ाने का काम किया। हमारे नेताओं ने, हमारे कार्यकर्ताओं ने वार्ड स्तर तक जाकर के, गांव तक जाकर के इस बात को जो है क्लियर करने का काम किया। और हमारे यहाँ एक कहावत है कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इसलिए एक बार तो वो कहीं न कहीं जनता को भरवाने में कामयाब हो गए, लेकिन अब लोगों को समझ में आ गई और और उत्साह से लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करने का काम किया। उसका परिणाम है कि आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो है वो पूर्ण बहुमत की बनी है। और अब वो कह रहे हैं कि ईवीएम की शिकायत करने गए हैं। जब लोकसभा का चुनाव था, जब उनकी पांच सीटें आई, तब तो ईवीएम ठीक थी, अब खराब हो गई। जहां वो जो जीत रहे हैं वहाँ से कलोई से जीत रहे हैं हुड्डा साहब, वहाँ वहाँ तो ईवीएम ठीक है, बाकी जगह भी उनको ख़राब दिखाई दे रही है। वो अपना उनका अगर जो कोई ख़राब है तो उनकी मानसिकता ख़राब है कांग्रेस के लोगों की। जिस तरीके की टिप्पणियाँ इस चुनाव के दौरान या चुनाव से पहले आई, दलित विरोधी, महिला विरोधी, इस टाइप की आई, और विशेष रूप से युवा विरोधी, क्योंकि उनको उम्मीदवारों ने जिस तरीके के जो बयान दिए कि हम हमारे हिस्से में पचास वोट पे एक नौकरी आएगी, इस तरीके की बातें कही, तो लोगों को लगा कि आप फिर ये नौकरी बेचने का काम करेंगे, और इसलिए आज उनको बाहर का रास्ता दिखाने का काम प्रदेश की जनता ने किया है।
सर, एक कारण ये भी मानते हैं जो कुमारी शैलजा और हुड्डा का जो आपसी टकराव था, ये भी एक हार का बड़ा कारण रहा है कांग्रेस का, या फिर जाट वर्सेस नॉन जाट हुआ है, क्या ऐसा रहा?
देखिए, जाट नॉन जाट की बात तो केवल और केवल कांग्रेस कर सकती है। हमारी पार्टी छत्तीस बिरादरी की पार्टी है, हम सबको साथ लेके चलने वाले लोग हैं और हमें हर वर्ग का, आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने अभी Barwala से चुनाव लड़ा है और पहले जब हमारे जो चुनाव के अंदर Barwala शहर से मिलगेट क्षेत्र जो शहरी क्षेत्र है वहाँ से जीत जाते थे, गांव में हार जाते थे। इस बार जो Barwala शहर ने लीड दी, मिलगेट ने लीड दी, उसके अंदर और ज़्यादा लीड बढ़ी है गांव से भी। हमारे यहाँ छत्तीस बिरादरी के लोगों ने इसमें आगे बढ़ करके जो है वोट देने का काम किया है और पहली बार Barwala के अंदर कमल खिलाने का काम जो है वो किया है। और जहाँ तक कांग्रेस पार्टी की बात है, गुटबाजी की बात आपने कही, हम तो पहले ही कहते थे हमें कांग्रेस के साथ लड़ने की ज़रूरत नहीं है। हम हम तो आ, ये तो एक दूसरे को खुद निपटाने का काम करेंगे। हम तो चुनाव में भी कहते थे, हमने तो जो दस साल तक जो कार्य किए हैं उन कार्यों को लेकर के हम लोगों के बीच में गए, लोगों को ने आशीर्वाद हमें दे करके और भारी मतों से यहाँ से जिताने का काम किया है।
आपके लिए आखिरी सवाल है, क्या प्रायोरिटीज़ रहेंगी Barwala की, क्योंकि लंबे समय तक दूसरी सत्ता में दूसरी पार्टियां रही हैं, हालांकि एक बार वहाँ पे दूसरी पार्टी भी जीती रही जो क्षेत्रीय पार्टी थी, इस बार आप कमल वहाँ खिला है, क्या प्रायोरिटीज़ रहेंगी Barwala के लिए? कहा जा सकता है आपको कैबिनेट में भी एक बड़ा कद मिल सकता है?
हाँ, देखिए, जहाँ तक प्रायोरिटीज़ की बात है कि जो जो स्टेट के इश्यूज़ हैं वो तो हमारे जो हमने संकल्प पत्र के अंदर लिए हैं, उन संकल्प पत्रों पे जैसे हमारा अभी जल्दी सरकार का गठन हो जाएगा, पहले दिन से ही हम उस पर काम करने का काम शुरू करेंगे। हमने जनता में विश्वास बनाने के लिए हमारे पास चाहे 2014 का घोषणा पत्र हो चाहे 19 का हो, उन तमाम घोषणाओं को हमने पूरा करने का काम किया है। अब 24 का हमारा संकल्प पत्र है, हम पहले दिन से ही उस पर कार्य करेंगे। जहाँ तक बात आपने Barwala की कही, जो लोकल इश्यूज़ है वो इस टाइप के हैं कि जो Barwala के जो शहर के अंदर चाहे वो सीवरेज की बात है, चाहे वो आ, पानी की पीने के पानी की दिक्कत परेशानी वाली बात है, चाहे वो अनअप्रूव्ड का एरिया है कुछ एक जिसमें मालिकाना हक उसमें दिखाई नहीं दे रहा, वो इश्यू है। और जल भराव की दिक्कत है और Barwala जो है सब डिवीज़न है।
हम्म।
सब डिवीज़न स्तर का जो एक कस्बा होना चाहिए वो तमाम सुविधाएं उसके अंदर नहीं है। हमारा सपना है कि Barwala को हम एक सुंदर शहर बनाएंगे। मिलगेट क्षेत्र के अंदर भी इस इन तमाम चीज़ों को करने का काम करेंगे, सीवरेज की, पानी की जो मूलभूत ज़रूरियात है। इसके अलावा गाँवों के अंदर हम जहाँ नाले की रिमॉडलिंग की बात है, चाहे वो रजबाई की रिमॉडलिंग की बात है, ताकि किसानों का पानी ठीक तरीके से लग सके।
हम्म। हम्म।
खेत खलिहान के रास्ते पक्के करवाना, जैसे हमने पहले भी करवाए हैं, ताकि किसान अगर अपने खेत में जाए तो उसको कोई दिक्कत परेशानी किसी तरीके की ना हो। कई जगह पर मैंने जो नोट किया है गांव के अंदर भी, क्योंकि जल स्तर ऊपर बढ़ गया, इसलिए ग्राउंड वाटर और जो वाटर वर्क्स का पानी है वो आपस में मिक्स हो गए।
जी।
उसके ऊपर भी चाहे वो नया वाटर टैंक बना करके और चाहे उसकी भर्ती करके नया आ, उसका लेवल ऊपर उठा करके हम उसको पानी को अच्छा पानी देने का काम करेंगे, ताकि लोगों को किसी प्रकार की दिक्कत परेशानी ना हो। ये तमाम चीज़ें हम प्राथमिकता के आधार पर करेंगे।
सर कब तक ओथ सेरेमनी?
जहाँ तक आपने आपने अभी कहा कि कैबिनेट की बात शामिल हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं, ये मेरे अधिकार क्षेत्र की बात नहीं है, ना ही मैं इस बात की चिंता करता, ना ही मुझे चिंतन करना इस पर।
हाँ हाँ।
ये मुख्यमंत्री का अधिकार क्षेत्र है, हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड का जो फैसला होता है, जिसको भी मुख्यमंत्री चाहेंगे वो अपनी टीम में अपनी टीम में लेंगे।
कब तक शपथ ग्रहण हो जाएगा सर?
मैं तो ये ज़रूर वायदा करता हूँ कि जो वायदे Barwala की जनता से हमने किए हैं वो हम प्राथमिकता के आधार पर उसको पूरा करने का काम करेंगे। सरकार हमारी है और जहाँ तक कब तक हो जाएंगे ये तो अभी माननीय मुख्यमंत्री महोदय अभी दिल्ली से शायद आ रहे हैं जल्दी ही, वो बता पाएंगे।
हम्म।
हमारे पार्लियामेंट्री बोर्ड से भी उनकी बात हुई है, शीर्ष नेतृत्व से भी उनकी बात हुई है, वो तय करेंगे। शाम की अभी कोई वीडियो कॉन्फ्रेंस भी रखी है, शायद उसमें कोई क्लियर वो अगर बताएंगे तो ज़रूर आपको बताएंगे।
ठीक है sir, thank you so much sir, thank you.
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ बात करने के लिए Barwala से जीते हुए विधायक, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि एक बड़ा जो जीत का कारण रहा है कि पिछले दस साल में जो दावे और वादे किए थे उसी को हमने पूरे किए, जिसके चलते हमें इस बार फिर से तीसरी बार जो है जनता ने फतवा दिया है। कैमरामैन अलजिंदर के साथ चंडीगढ़ से टीवी नाइन के लिए अमनप्रीत कौर।